हेलो प्यारे बच्चों कैसे हो दोस्तों नमस्कार जैहिंद जैभारत दोस्त आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और खास करके स्पेसल डे जो होता है इंडेपेंडेस डे उसी पर यह वीडियो ठीक है दोस्त तो यह वीडियो में बना रहा हूं बच्चों के लि ठीक है और आप फर्स्ट वीडियो बढ़ेंगे ठीक है तो मेरे प्यारे बच्चों इस स्पीच को याद कर लो और गरेंटी है कि दोस्त अगर बोल दिया तो कोई नहीं रोक सकता है ठीक है तो चलिए सुरू करते बावो बच्चों के लिए है मैंने एक वीडियो डाला है अगरों के लिए आप उसको देखना और यह छोटे बच्चों के लिए ठीक है ररस बहुत ही सिंपल वे है बहुत ही सधान सब्दों में है और खूब बणियांस से बद thoroughly है खोट यह खोटle ah港 शोट शोटवर सेंटेंस है ठीक है अराम से सूनना और ठीक है देखिए सबसे पहले प्यारे बच्चों जब जाना या स्टेज़पर या माइक के सामने तो क्या करने आपको कि हımआप पर माइक पकड़के और सारे लोगों जो आपके सामने हैं उपस्ती थे हैं उनको छोटा सा ग्रीट करना है अभिवादन करना है क्या बोलोगे? Good morning. Good morning and happy independence day to my respected teachers and dear friends. ऐसा ही बोलना? Good morning and happy independence day to my respected teachers and dear friends. It is our 76th independence day. And we should feel proud to be a part of an independent nation that has freedom of a speech and freedom to live life in our own way. इसको जरूर बोलना है. मेरे प्यारे छात्र, जो भी बच्चा पाटी देख रहा है, इस वीडियो को सुन रहा है. पले सुरुवात में यह जरूर बोलना, आप अपने स्पीच को सुरूर करने से पले इस लाइन को जरूर बोलना, ठीक है? यह आपका ग्रिट हो गया. देखो यहाँ पे. क्या हिंदी बताना पर रहेगा कि समझ में आ गया? यह अभिवादन है, जिसको हम लोग बोलते हैं, गुड़ मौर्णी, हैपी इंडिपेंट्स देर, तो मैं रिस्पेक्टेद टीचर्स और डियर फ्रेंड्स, आज हमारा यह जहत्रवा, क्या है? सौतन्ता दिवश है, और हमें इस पर गर्व महसूस करना चाहिए, कि हम लोग इस सौतन्त राष्ट के एक पाठ है, हिस्सा है, जो कि हमें आजादी दिया है, क्या दिया है? बोलने का, जीने की आजादी और भी अपने तरीके से, चीक है? आगे देखिए. यह जुरू बोलना है, 15th August is a red letter day in the history of India. बोलना है, ठीक है? कि भारत की इतिहास में 15 अगस्त को एक महत्पून दिन मानते हैं, ठीक है? वी बिकेम फ्री, क्यों मानते हैं? क्योंकि वी बिकेम फ्री ओन दिस टे, in 1947. आज ही के दिन, 1947 में हमारा देश अजाद हुआ था, and India was ruled by the Englishman, और हमारे जो देश है, भारत, वो अंगरेजों के दोरा सासन किया गया था, and they ruled us for a long time, और वो अंगरेज हमारे उपर, हमारे दे वी फ्री, हम लोग चाते थे कि क्या करें, अजाद हो जाएं, उसके लिए हम लोगों ने क्या किया, so we started a struggle, हम लोगों ने संहर सुरू किया, many Indians, यहाँ पे दोस्त, वेर कर देना, मेरे प्यार चात, यह गलती से, mistake by mistake, print हो गया है, आप यहाँ पे वेर कर देना, मेरे प्यार पेल हुए, चोटिल हुए, but we did not give up hope, लेकिन हमने आसा नहीं छोड़ी, उमीद नहीं छोड़ी, और उसमें महान महान लोग, हमारे हीरो लोग भाग लिए, नाम था Gandhi जी, Nehru जी, सुवास, and others, बहुत भी और भी सारे सौतंता से नानी थे, जो took part in the struggle, इस संहर समें भाग ल and our country became independent, और हमारा जो देश था, वो सौतंत हो गया, on 15th August 1947, इसी दिन को, so it is a day of great importance for us, इसलिए यह दिन हम लोग के लिए बहुत ही महत्तो का दिन है, since then, तब से, we celebrate this independence day with great joy, तब से हम लोग यह सौतंता दियोस मनाते हैं, बहुत ही धूमधाम से, ठीक है? अंत में कहना, दोस्त, at last, जब आप लोग स्पीच को समाप करना, तो अंत में कहना कि at last, यानि कि अंत में, मैं सारे भाईयों से, दोस्तों से, I want to say something in Hindi, यानि आप सभी से मैं कुछ हिंदी में, दो लाइन, कहना चाहता हूँ, बोलना चाहता हूँ, अगर आपकी हिंदी में जरूर बोलना है, ठीक है, और हिंदी में क्या बोलना है, दोस्त, बहुत ही important देख लिए आपे, कह रहा है दोस्त, देश सलामी इस तिरंगे को, ध्यान सुना है दोस्त, देश सलामी इस तिरंगे को, जिससे तेरी सान है, सर हमेशा उचा रखना इसका, जब तक दिल में जान है, जब तक दिल में जान है, अगर इस लाइन को बोल दोगे लास्ट में न दोस्त, अपना स्पीच समाप्त करने के बाद इसको जरूर बोलना है, इस वरी इंपॉर्टेंट, हम सभी बच्चों से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, जो इस स्पीच को बोलेंगे, ला बच्चों के लिए है, बरों के लिए मैं एक वीडियो डाल चुका हूँ, ठीक है, आप जा कर देख सकते हैं, जो लोग भी बड़े लोग हैं, बड़े बड़े जगों पर स्पीच दिना है, तो मेरा वीडियो डाला हुआ है, आप देखें और उसको बोलें, ठीक है, थैंक